Hello friends, welcome to SEEKHSHA। तो उम्मीद करता हूँ तैयारी सबकी ज़ोरों शोरों से चल रही है, ठीक है, और कंटिन्यू रखना है तैयारी को, हौसला नहीं खोना बिल्कुल भी। हमने Social Security के पाँच MCQs देखेंगे इस वीडियो में। वंस अगेन सिक्स लेक्चर है, अराउंड 25 क्वेश्चंस अब तक देख चुके हैं, अब 30 हो जाएंगे। इस पर्टिकुलर वीडियो में जो दो मेन टॉपिक्स में से क्वेश्चन हम देखने वाले हैं, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। एक है आपका kisan credit card की kcc, ठीक है जी, इसमें से क्वेश्चंस देखेंगे, और दूसरा हम देखेंगे national food security mission के एक, एक दो क्वेश्चन देखेंगे, और एक आधा एक क्वेश्चन आपको स्टैटिक वाला कराऊंगा। ऑलराइट, तो चलिए शुरू करते हैं फटाफट से। प्रोसेस आपको पता ही है, क्वेश्चन आएगा, समझ सुनना है, उसके लिए अगर दो मिनट के लिए रुकना है तो वर्ड पॉज करना है वीडियो को, फिर सोल्यूशन देखना है। पहला सवाल, इनमें से कौन एलिजिबल बेनिफिशियरी है under the kisan credit card scheme? Eligible beneficiary आपको बताना है। Tenant farmers, joint liability groups of farmers या शेयर क्रॉपर्स, इनमें से कौन एलिजिबल है for kisan credit card scheme? Option A one only, one and three only, two only and D one two and three. ठीक है, इजी सा सवाल है, ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से मुश्किल सवाल नहीं है, इजीली आप इसको uh, समझ सकते हैं। तो आंसर इस केस में क्या हो जाएगा बच्चों, जल्दी से जल्दी से आप आंसर करने की इसको कोशिश करेंगे, और आंसर इस केस में हो जाएगा आपका option D one two and three. Tenant farmers, joint liability group of farmers, share croppers, ये सारे के सारे एलिजिबल बेनिफिशियरीज हैं। लिस्ट आपको दिखा देते हैं एक बार एलिजिबल बेनिफिशियरीज के। तो सारे इंडिविजुअल फार्मर्स, ठीक है, या joint borrowers who are owner cultivators, जो खुद से कल्टीवेट, जो खुद की जमीन पर कल्टीवेशन करते हैं वो इसके लिए एलिजिबल हैं। टेनेंट फार्मर्स जो किराए की जमीन पर रह रहे हैं, ओरल लिजी जो लीज पर लेकर के रह रहे हैं, share croppers, self help groups, joint liability groups और including tenant farmers and share croppers etcetera. तो ये सारे के सारे एलिजिबल आपके रहेंगे। थोड़ा सा इसको दिमाग में रखने की कोशिश करेंगे, इस तरह का अगर क्वेश्चन आता है तो आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है about kisan credit card scheme? तो सबसे पहली चीज मैंने आपको क्या बताई है कि क्वेश्चन आते ही यूपीएससी के पेपर में क्या करना है, करेक्ट इनकरेक्ट के ऊपर गोला लगा लेना है ताकि किसी भी तरह की गलती हमसे ना हो। तो गलत स्टेटमेंट पूछा है, मतलब कि तीन ठीक होंगी एक गलत होगी, ऐसा कुछ होना चाहिए। Scheme covers risk of kcc holders against death और परमानेंट डिसेबिलिटी। तो मतलब फर्स्ट स्टेटमेंट ये कहना चाह रही है कि एक तरह से ये इंश्योरेंस प्रोवाइड करा रहा है, इंश्योरेंस प्रोवाइड करा रहा है accidental, accidental plus life, accidental plus life to farmer, ठीक है, एक्सीडेंटल और लाइफ इंश्योरेंस प्रोवाइड करा रहा है फार्मर को। पहला स्टेटमेंट ये कहना चाहता है। दूसरा, the scheme also covers the farmers involved in animal husbandry and fisheries, animal husbandry and fisheries के फार्मर्स को भी कवर करती है। The loan under kcc are given to farm for farmers to meet their long term capital requirement. Long term capital requirement के लिए पैसा दिया जाता है। लॉन्ग टर्म कैपिटल रिक्वायरमेंट हो गया कि भाई ट्रैक्टर खरीदना है, ठीक है, तो पांच साल का लोन हो गया, या फिर जो है ट्यूबवेल बनाना है, समझ रहे हो? तो इस तरह की इन्वेस्टमेंट के लिए जो है पैसा लिया जा रहा है लॉन्ग टर्म के लिए। ऑप्शन डी कहता है कि सारे ठीक हैं, इनमें से कोई भी इनकरेक्ट नहीं है। तो आंसर इस केस में क्या होगा? अगर स्कीम पड़ी हुई है तभी इसका आंसर कर सकते हैं, नहीं तो अपने लिए आंसर करना मुश्किल हो जाता है इस तरह के क्वेश्चंस का। आंसर इसमें होगा आपका ऑप्शन सी। ऑप्शन सी ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, क्योंकि जो kcc के अंडर लोन दिए जाते हैं वो लॉन्ग टर्म कैपिटल रिक्वायरमेंट के लिए नहीं, वो वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट के लिए दिए जाते हैं। Working capital, working capital requirement क्या होती है? वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट होती है जो एक साल से कम के लिए लोन चाहिए होता है। भाई सीड्स खरीदने हैं, ठीक है, सीड्स खरीदने हैं, ठीक है, या फिर प्रोडक्ट जो है, जो फसल है वो पूरी तरह से ग्रो कर चुकी है, उसके बाद उसको कट करने के बाद उसको जो वेयर हाउसेस तक पहुंचाने का खर्चा है, जो उसकी कटिंग का खर्चा है, वेयर हाउसेस तक पहुंचाने का खर्चा है, वो वाला खर्चे के लिए पैसा चाहिए। तो शॉर्ट टर्म के लिए, वर्किंग कैपिटल के लिए, एसेट नहीं बनाना यहाँ पर कोई, ठीक है। जैसे ट्रैक्टर खरीदना क्या हो गया, एक एसेट बनना हो गया, ट्यूबवेल बनाना क्या हो गया, एक एसेट हो गया। तो लॉन्ग टर्म कैपिटल रिक्वायरमेंट में हम क्या कहते हैं कि भाई एसेट क्रिएट हो रहा है, पर यहाँ पर एसेट नहीं क्रिएट हो रहा है, यहाँ पर सिर्फ उनको अपनी वर्किंग कैपिटल के लिए पैसा चाहिए, ठीक है। तो kcc उसके लिए है आपका। चलिए kcc को अब एक बार ब्रॉडली समझ लेते हैं जो भी इससे रिलेटेड पॉइंट्स हैं, क्योंकि अगर कोई भी क्वेश्चन आ जाता है आपका social security वाले एरिया में kcc से, तो आप उसको इजीली कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले loan, loans disbursed under KCC is broad based and it may be used as working capital and for short term credit requirement, ठीक है, शॉर्ट टर्म क्रेडिट रिक्वायरमेंट जैसे कल्टीवेशन ऑफ क्रॉप्स के लिए, पोस्ट हार्वेस्ट एक्सपेंसेस जैसे कि मैंने आपको बताया वेयर हाउस तक लेकर के जाना है, ठीक है, मार्केटिंग लोन के लिए, consumption requirement of farmer household के, भाई कंजम्पशन रिक्वायरमेंट में क्या होता है कि अब क्रॉप ग्रो करने का जो है सीजन चल रहा है, लेकिन उस टाइम पर फार्मर के पास कोई और रेवेन्यू सोर्स नहीं है, तो वो kcc से थोड़ा बहुत पैसा लेकर, kisan credit card से थोड़ा सा पैसा लेकर अपने फैमिली कंजम्पशन नीड्स जो है वो फुलफिल कर सकता है, ठीक है जी। जो kcc के अंडर लोन डिसबर्स किया जाएगा नोटिफाइड क्रॉप्स के लिए, वो ऑटोमेटिकली क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम के अंडर भी आ जाएंगी, ठीक है। जितनी भी क्रॉप्स के लिए अगर एक पर्टिकुलर क्रॉप के लिए किसान जो है, फार्मर जो है लोन ले रहा है kcc के अंडर और वो एक नोटिफाइड क्रॉप है सरकार द्वारा, तो वो ऑटोमेटिकली क्रॉप इंश्योरेंस के लिए भी एलिजिबल हो जाएगा। इसमें जो फार्मर है उसको एक एटीएम एनेबल्ड रुपे कार्ड भी मिलता है विद वन टाइम डॉक्यूमेंटेशन, और इसमें कितनी भी नंबर ऑफ विड्रॉल्स की जा सकती हैं विदाउट एनी लिमिट, ठीक है, कोई लिमिट नहीं है विड्रॉ के ऊपर। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डायरेक्टली स्टेटमेंट में ये भी पूछ सकते हैं कि भाई kisan credit card में जो कार्ड मिलता है उसमें कितनी लिमिट होती है विड्रॉल की, तो आप कह दोगे there is no limit of number of withdrawals, okay. उसके बाद जो स्कीम है ये kcc होल्डर जो है, kisan credit card होल्डर जो है, जो farmer kisan credit card holder है, उसको डेथ और परमानेंट डिसेबिलिटी से इंश्योरेंस भी प्रोवाइड कराती है। ऑलराइट, उसके अलावा अगर आप देखो एनिमल हस्बेंड्री और फिशरीज के जो फार्मर्स हैं उनको भी kcc में इन्वॉल्व किया गया है और कोई प्रोसेसिंग फीस नहीं ली जाएगी लोन के लिए अंडर kcc. अगर कोई कोलेटरल फ्री एग्रीकल्चर लोन लिया जा रहा है एक लाख से एक लाख साठ हजार तक का, तो पहली बात, एक लाख से एक लाख साठ हजार तक का अगर कोई लोन है kcc के अंडर, kisan credit card स्कीम के अंडर, तो उसके लिए कोलेट्रल यानी कि आपको कुछ गिरवी नहीं रखना है, कोलेट्रल सिक्योरिटी आपको नहीं देनी है। दूसरा, अगर आप एक लाख से एक लाख साठ हजार के अंडर का लोन ले रहे हो तो उसके लिए आपको कोई प्रोसेसिंग फीस भी नहीं देनी है बैंक को, ठीक है। जनरली जब हम लोन लेने जाते हैं तो एक प्रोसेसिंग फीस होती है जो बैंक लेता है, वो भी यहाँ पर नहीं पे करनी है। सारे के सारे पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से याद कर लेने हैं। kisan credit card में से इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा अगर kisan credit card में से आ गया पेपर में, ठीक है। चलो third question, national food security mission is a centrally sponsored scheme and it was launched in which year? कौन से साल में centrally sponsored scheme national food security mission या जिसको NFSM भी कहा जाता है, ये लॉन्च की गई थी? आजकल इस तरह के सवाल जो है पूछे जाने लगे हैं, मैंने आपको पहले भी बताया फैक्चुअल क्वेश्चंस अब यूपीएससी बहुत पूछने लगा है, तो पता होना चाहिए, आइडिया होना चाहिए कि कौन से साल में लॉन्च हुई थी स्कीम, 2007, 13, 15 या 18। कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, कंफ्यूजिंग क्यों है ये भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए आंसर इसमें है आपका 2007, ठीक है। काफी बच्चों ने सोचा होगा कि इसका आंसर 2013 होगा, उन्होंने इसको कंफ्यूज कर दिया होगा national food security act से, ठीक है। 2013 में आपका national food security act आया था, लेकिन ये national food security mission पहले ही आ चुका था 2007 में, इसीलिए मैंने यहाँ पर 2013 जानबूझकर ऑप्शन रखा था। ओके, तो 2007 याद रखना है आपने। चलो अगला क्वेश्चन देखो, once again related to the national food security mission, इनमें से कौन सा component is not one of the component under the national food security mission? Not, not के ऊपर सर्कल लगा लेना है, कौन सा नहीं है, यानी कि तीन है, एक ऐसा होगा जो कंपोनेंट नहीं है। NFSM rice, NFSM commercial crops, NFSM wheat या फिर NFSM onion. Once again factual question है, पढ़ा है, लर्न किए हैं, आठ कंपोनेंट है, मैं आपको बता देता हूं, आठ कंपोनेंट है national food security mission में। अगर ये आठ कंपोनेंट याद किए हैं तो आंसर कर सकते हो, नहीं तो नहीं कर सकते। आंसर इसका होगा आपका ऑप्शन डी NFSM अनियंस, ठीक है, NFSM अनियंस। ऑलराइट, चलिए तो आठ कंपोनेंट जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसके अंडर है, एक आ गया राइस, फिर वीट, फिर पल्सेस, फिर आ जाते हैं आपके कोर्स सीरियल्स। कोर्स सीरियल्स में जैसे मेज और बार्ले आ गया, ठीक है। उसके बाद एक सबमिशन ऑन न्यूट्री सीरियल्स है, न्यूट्रिशनल सीरियल्स, फिर commercial crops, oil seeds and oil palm and then seed village programme. तो ये आठ कंपोनेंट हैं आपके national food security mission के अंडर, ये याद होने चाहिए आपको, ठीक है। क्वेश्चन बन सकता है इनमें से। राइस, वीट यहीं पर याद कर लो वीडियो देखते देखते ही, ये मत सोचा करो कि बाद में मैं याद करूंगा, बाद का यार टाइम नहीं बचा है अब आपके पास याद करने का, ठीक है ना। राइस, वीट, पल्सेस ये तो आसान से हैं, चावल, आटा, दाल तो हमें पता ही होता है। कोर्स सीरियल्स भी याद इजीली हो जाएगा, न्यूट्री सीरियल्स, कोर्स सीरियल्स के साथ न्यूट्री सीरियल्स आ गया, कॉमर्शियल क्रॉप्स आ गया जैसे आपके टी, कॉफी, कॉटन आ गया, oil seed and oil palm यहीं पर याद कर लो, और सीड विलेज प्रोग्राम याद हो चुके हैं अब आपको, बस एक बार रिवाइज करना है एक बार और शाम को, ठीक है।
चलो फिफ्थ और लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, social security and social insurance, ये एक सब्जेक्ट है जो कॉन्स्टिट्यूशन के सेवन शेड्यूल की कौन सी लिस्ट में आपको मिलता है, ठीक है। सेवन शेड्यूल है ना आपका संविधान का, जिसमें आपको लिस्ट्स प्रोवाइडेड है, ठीक है। तो स्टेट लिस्ट है, यूनियन लिस्ट है, कॉन्करेंट लिस्ट है या रेजिडरी लिस्ट है, इसका क्या आंसर होगा? कौन सी लिस्ट में आपको ये वाला सब्जेक्ट मिलता है, social security and social insurance का? वो देखो बहुत सारे ना लेबर वेलफेयर, अपना social security, इनसे रिलेटेड बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, एक एक करके सारे कराऊंगा, ठीक है, एक एक करके सारे कराऊंगा ताकि याद हो जाए, एक साथ नहीं कराऊंगा सारे, क्योंकि एक साथ कराने के चक्कर में वो याद नहीं होते हैं, कंफ्यूजन होती है, ठीक है। तो ये है आपका कॉन्करेंट लिस्ट में। कॉन्करेंट लिस्ट क्या होती है? जिसके ऊपर कानून स्टेट गवर्नमेंट भी बना सकती है और सेंट्रल गवर्नमेंट भी बना सकती है, ठीक है। तो आंसर इस केस में होगा आपका ऑप्शन सी। रेजिडरी लिस्ट जैसी कोई लिस्ट कॉन्स्टिट्यूशन में है नहीं, ठीक है। रेजिडरी लिस्ट की हम बात क्या करते हैं, देखो देखो स्टेट लिस्ट में वो सब्जेक्ट आ गए जिसके ऊपर स्टेट कानून बनाती है, यूनियन में वो आ गया जिसके ऊपर सेंटर कानून बनाता है, कॉन्करेंट में वो आ गया जिसके ऊपर स्टेट प्लस सेंटर कानून बनाते हैं। रेजिडरी लिस्ट कौन सी लिस्ट होती है? अब कोई ऐसा सब्जेक्ट है, कोई ऐसा विषय है जो ना स्टेट में है, ना यूनियन लिस्ट में है, ना कॉन्करेंट लिस्ट में है, तो वो रेजिडरी लिस्ट हम उसको बोलते हैं। अगर कोई ऐसा सब्जेक्ट जो किसी भी लिस्ट में नहीं आया उसको हम रेजिडरी लिस्ट बोलते हैं। पर इसका मेंशन कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है, इसका मेंशन कॉन्स्टिट्यूशन में स्पेसिफिकली रेजिडरी लिस्ट कोई वर्ड नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। तो रेजिडरी लिस्ट में जो बच जाते हैं, जो किसी भी लिस्ट में नहीं आए, वो रेजिडरी लिस्ट है। और रेजिडरी लिस्ट में जो सब्जेक्ट बचेंगे उसके ऊपर कानून बनाने का अधिकार किसका है? उसके ऊपर कानून बनाने का अधिकार है सेंट्रल गवर्नमेंट का, ठीक है। ये यहाँ पर आपकी थोड़ी सी पॉलिटी भी जो है रिवाइज हो गई। ऑलराइट, चलो तो ठीक है गाइस, ये हो गए पांच क्वेश्चन हमारे, पांच पांच क्वेश्चन ही करेंगे। मैं बहुत सारे कमेंट्स आए कि सर लंबा बनाओ, लंबा हम नहीं बनाएंगे, पांच पांच क्वेश्चंस में आपको अभी देंगे और जब पेपर हो जाएगा उसके बाद बात करेंगे कि क्या बेनिफिशियल रहा पांच पांच या लंबे क्वेश्चंस, ठीक है। बाकी की प्लेलिस्ट आपके पास अवेलेबल हैं और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, बहुत सारा कंटेंट अब आना है, अपडेट्स आते रहेंगे, साथ साथ देखते रहना, ठीक है। उसके चक्कर में मत रहना कि मैं इकट्ठी वीडियोस देखूंगा, पच्चीस वीडियोस जब हो जाएंगी मैं इकट्ठी देखूंगा या मैं पच्चीस वीडियोस इकट्ठी देखूंगी, उसमें फंस जाओगे, ठीक है, वो कभी नहीं हो पाता और वो काम भी नहीं करेगा। ऐसे पांच पांच क्वेश्चंस देखते रहो, जैसे जैसे वीडियोस आ रही हैं बहुत अच्छे से आपकी रिवीजन हो जाएगी। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.